हम बनाने जा रहे हैं शिवरात्रि स्पेशल थाली। उसके लिए सबसे पहले हम thandai बनाएँगे। thandai के लिए लेंगे हम काजू, बादाम, किशमिश, मगज के बीज, काली मिर्च, इलायची, मिश्री, सौंफ, पिस्ता, मखाने और थोड़े ड्राई पेटल्स। और फिर इन्हें दो से चार घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। अगर दो से चार नहीं घंटे नहीं भिगो सकते हैं तो हम गर्म पानी में भी इसको भिगो सकते हैं। फिर पीस लेंगे और दो ग्लास गर, दो ग्लास दूध के साथ हम सिर्फ दो चम्मच मिक्सचर ऐड करेंगे और इस तरह से हम thandai तैयार कर लेंगे और ये thandai रेडी हो गई। फिर उसके बाद हम बनाएँगे sakarkand ka halwa. Sakarkand के हलवे के लिए हम sakarkand को बॉईल कर लेंगे, एक ही सीटी लेंगे कुकर में। फिर कढ़ाई को गरम, कढ़ाई में घी गरम कर लेंगे, इधर पोटैटो को मैश कर लेंगे, स्वीट पोटैटो को। फिर उसके बाद उसमें कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से रोस्ट करेंगे चार से पाँच मिनट। फिर दूध में केसर डालकर उसमें डाल देंगे पीसी हुई चीनी, जिसमें मैंने इलायची भी साथ में पीस ली, आप खड़ी शक्कर भी डाल सकते हैं। फिर इस तरह से हम घी में रो, ड्राई फ्रूट रोस्ट करेंगे और हलवे के ऊपर डाल देंगे और उसे पाँच से दस मिनट के लिए हिलाएंगे। और फिर उस ये हमारा sakarkand ka halwa रेडी हो गया है भोग के लिए। अब, अब हम बनाएंगे sabudanakhichdi. उसको मैंने बहुत ही अलग तरीके से बनाया है। उसके लिए मैंने साबूदाने को तीन से चार घंटे भिगो दिया था। उसमें बॉयल आलू मिलाए, शक्कर और नमक डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ मैं। अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब मैं उसे माइक्रोवेव में दो से तीन मिनट के लिए स्टीम कर दूँगी। ये देखिए मैंने माइक्रोवेव में रख दिया, ये स्टीम हो चुके हैं। अब हम देखते हैं कि ये स्टीम हो गए हैं। ये देखिए अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। ये इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। फिर कढ़ाई पैन में तेल डालेंगे और उसके अंदर जीरा, जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से तड़क जाएगा, गर्म हो रहा है अभी तेल, उस तेल जीरा तड़केगा। फिर हम उसमें खड़ी लाल मिर्च डालेंगे, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता डालेंगे बारीक कटी हुई, और फिर सौंफ डालेंगे। ठीक है, ये अच्छे से हो गया। फिर हम इसमें छिले हुए भुने हुए पीनट्स डाल देंगे। आ, फिर उसके बाद उसमें काली मिर्च और आ, लाल मिर्च, मैंने कलर वाली कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है। फिर उस पर ऊपर से तड़का लगा देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ऐसे मैंने फटाफट sabudanakhichdi बनाकर रेडी कर ली है। और फिर अब हम भगवान के भोग के लिए प्लेट, प्लेट लगाएंगे। sabudanakhichdi मैंने इस तरह से कटोरी की सहायता से डाल दी, उस पर कुछ अनार के दाने डालकर इस तरह से डेकोरेट किया है। फिर भोग के लिए sakarkand ka halwa और उस पर काजू से उसको मैं थोड़ा सा डेकोरेट कर दूंगी। और ये thandai भी रेडी कर दी है। इस तरह से मेरी भोग की प्लेटिंग तैयार हो गई और भोग लग गया है।